इस दुनिया में लगभग सभी इंसानों को कुछ ना कुछ तो पसंद होता ही है और इसी पसंद को इंगलिश में कहते हैं फाइल ऐसे बहुत तरह के पसंद होते हैं और उनके लिए अलग-अलग इंगलिश टर्म यूज किये जाते हैं तो आज के इस वीडियो में हम ऐसे ही कुछ पसंदों के बारे में डिसकस करेंगे और आपको बता दूँ ये वाला टॉपिक वन वर्ड सब्स्टिटूशन के अंदर आता है जो की लगभग सभी कॉम्पिटिटिव एक्जाम्स में पूछे जाते हैं चाहे वो SSC हो या UPSC तो चलिए शुरू करते हैं और cold weather पसंद हो उसे हम English में कहते है चियोनो फाइल जिस इनसान को Cinema देखना पसंद हो उसे कहते है सीने फाइल जिस इनसान को सनलाइट और सनी वेदर पसंद हो उसे कहते हैं हिलियो फाइन जिस इंसान को कॉफी पीना पसंद हो उसे इंगलिश में कहा जाता है जावा फाइन जिस इंसान को डाकनेस और सेड पसंद हो उसे कहते हैं लाइगो फाइन जिस इंसान को टीडी बीर्स पसंद हो उसे कहते हैं जिस इंसान को बिल्निया पसंद हो उसे कहते हैं अलिवरोफाइल जिस इंसान को ऐसे ही बिष्टर पर लेटे रहना पसंद हो उसे कहते हैं क्लीनोफाइल जिस इंसान को संसेट पसंद आता है उसे कहते हैं उपाकारोफाइल जिस इंसान को शडाब यानि वाइन पसंद हो उसे कहते हैं ओएनोफाइल जिस इंसान को पीजन्स पसंद हो उसे कहते हैं पेरिस्टेरोफाइल जिस इंसान को चांद यानि मून पसंद हो उसे इंगलिश में कहते हैं सेलेनोफाइल जिस इंसान को समुद्र और ओ्षन बहुत पसंद आता है उसे कहते हैं थलासोफाइल जिस इंसान को अजनभी लोग यानि foreign people पसंद आता हो और उनका culture भी उन्हें कहते हैं जेनोफाइल जिस इंसान को अंधेरी रात पसंद हो उसे इंगलिश में कहते हैं निक्टो फाइल जिस इंसान को क्लाउड्स पसंद हो उसे इंगलिश में कहते हैं नेफो फाइल जिस इंसान को गाने पसंद आता हो यानी म्यूजिक लवर उसे कहते हैं मेलो फाइल जिस इंसान को नए नए चीजे सीखना या फिर जानना बहुत पसंद हो उसे कहते हैं सोफो फाइल या फिर फिलो मै्थ जिस इंसान को सिंगल रहना पसंद हो उसे कहते हैं मोनोफाइल जिस इंसान को घर के अंदर रहना पसंद हो यानि स्टेइंग इंडोर्स उसे कहते हैं हिक्की मोरी फाइल जिस इंसान को औरत यानि लड़कियों से प्यार हो उसे कहते हैं गिनेफिलिया जिस इंसान को लड़कों से प्यार हो उसे कहते हैं एंडिरोफिलिया जिस इंसान को लव, affection और kindness पसंद हो उसे कहते हैं फिलोफाईल तो उमीद है दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और ऐसे ही वीडियो के लिए आप हमारे इस चैनल को सस्क्राइब कर लीजिए तो मिलेंगे एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ